हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सभी? चलिए भाई स्टार्ट करते हैं आज की अपनी इस क्लास को। फटाफट से आप सभी लोग जुड़ जाएंगे, एक मिनट के बाद हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। भाई Unacademy के बारे में बात कर लेते हैं, प्लस सब्सक्रिप्शन अगर लेते हैं आप तो सेवन जुलाई से जो क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, नए कोर्सेज स्टार्ट हो रहे हैं, तो उनमें भी आप इनरोल कर पाएंगे, जहां पर आपको डेली लाइव क्लासेस मिलने वाली है। स्ट्रक्चर कोर्सेज होंगे, अलग अलग एग्जाम के लिए आपको अलग अलग कोर्सेज प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। साथ ही आपका अनलिमिटेड एक्सेस रहेगा, यानी कि एक सब्सक्रिप्शन आपने ले लिया, उसके बाद जितने चाहें लाइव एंड रिकॉर्डेड कोर्सेज आप देख पाएंगे। ठीक है, तो भाई डाउट क्लियरिंग सेशन भी रहते हैं, तो अच्छे से तैयारी आप कर सकते हैं घर बैठे अपना कंप्लीट कोर्स के साथ। और सेवन जुलाई से जो है आपके कुछ टॉप एजुकेटर के टॉप बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, वहाँ आप एनरोल कर सकते हैं। SSC, CHSL, CGL दोनों की दृष्टि से एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है, तो उसमें भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। और जुलाई के इस माह में प्राइस थोड़ी सी बढ़ने वाली है, तो अभी आप एनरोल कर सकते हैं। एसपी स्टडी कोड के साथ आप एनरोल करेंगे तो ट्वेंटी फोर मंथ वाला प्लान आपका लगभग सात हज़ार के आसपास पड़ जाएगा। तो इस कोड का इस्तेमाल करके किसी भी कैटेगरी में आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। Very good morning all of you, जितने भी लोग जुड़े, थोड़ा सा लेट हो गया आज का सेशन। चलिए तो स्टार्ट करते हैं, सभी लोग जुड़ चुके हैं यहाँ पर। एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए भाई जितने भी लोग जुड़े हैं। वेरी गुड मॉर्निंग गुलूर रावड़ी, जितने भी लोग जुड़ चुके हैं यहाँ पर, तो फटाफट से एक बार सेशन को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा भाई, जिससे और लोग भी जुड़ सकें। शुरुआत करते हैं हम क्लास की। और भाई एवरी संडे चलता है आपका Unacademy का स्कॉलरशिप टेस्ट, तो यहाँ पर आप जो इस टेस्ट को दे सकते हैं। लिंक आपको इस कॉम्बैक्ट के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अच्छी रैंक आती है तो आपको सब्सक्रिप्शन वगैरह ऐसी चीज़ें फ्री मिलती हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर भी इस कोड का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। चलिए Sudha ji very good morning. Start करते हैं भाई। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, फोर्टी क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट, फटाफट आंसर करेंगे पहले क्वेश्चन का। नील दर्पण नाटक जो है किसके द्वारा लिखित है, बताएंगे आंसर। आवाज़ वगैरह ठीक आ रही है ना सभी को? कोई इशू आ रहा है तो बताएं जल्दी से। चलिए पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है, आंसर करेंगे सभी। वेरी गुड मॉर्निंग, जुड़ते जाएं सभी लोग, सेशन को लाइक एंड शेयर करते रहें सभी। देखिए पहला क्वेश्चन कहता है आप लोगों से यहाँ पर नील दर्पण की बात की जा रही है कि भाई किसके द्वारा ये नाटक जो है लिखा गया है, किसानों पर हो रहे अत्याचार के बारे में ये बताता है आपका, और काफ़ी पुराना है भाई आपका। कब पर पब्लिश किया गया था आपका? अठारह सौ साठ में, ठीक है। तो काफ़ी पुराना रहेगा आपका ये क्वेश्चन, बनता है एग्जाम में, कई बार पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर हमारा यहाँ पर क्या बनेगा, ऑप्शन जो दिया है सी पर दीनबंधु मित्र। बिल्कुल काफ़ी लोगों को ऑप्शन सी आ रहा है यहाँ पर, तो बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा, दीनबंधु मित्र जो रहे हैं इनके द्वारा आपका ये लिखित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इजी, काफ़ी इजी, सभी लोग इसका आंसर देंगे। न्यूजीलैंड की राजधानी पूछी जा रही है आपसे, साथ ही में यहाँ की प्राइम मिनिस्टर भी चर्चा में रहती हैं, तो बताएंगे आप लोग प्राइम मिनिस्टर कौन है यहाँ के। चलिए फटाफट आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर टू आप लोगों की स्क्रीन पर है। Question number two, capital of New Zealand पूछा जा रहा है आप लोगों से यहाँ पर, तो जल्दी से सभी लोग उत्तर देंगे इस क्वेश्चन का कि भाई राइट आंसर हमारा जो है क्या बनेगा। चलिए।
बिल्कुल, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल जश का यहाँ की जो आपके प्राइम मिनिस्टर हो जाएंगे जैकिंडा। देखिए इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा वेलिंगटन, जो ऑप्शन सी पर दिया गया, जैसे कि सभी लोगों का ऑप्शन सी आ रहा है, बिल्कुल ही सी आंसर हो जाएगा यहाँ पर। जैकिंडा आर्डन वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने है, ये अभी आपका रेलवे की परीक्षा में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो बताएंगे भाई इसका राइट आंसर हमारा क्या बनने वाला है। क्वेश्चन नंबर स्क्रीन पर दिया है थ्री, उन्नीस सौ सत्ताईस में होता है महाड़ का सत्याग्रह। कई बार पूछा जाता है आपका कि भाई इसके जो है किसके नेतृत्व में किया गया था, कौन लीडर रहा था इस सत्याग्रह का, बताइए आंसर। बिल्कुल क्वेश्चन नंबर आप लोग करेंगे यहाँ पर थ्री। हम पढ़ चुके हैं इस क्वेश्चन को, अगर आपको याद हो अच्छे से तो कई बार हम इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। जितने लोगों ने सेशन को लाइक नहीं किया एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा फटाफट। चलिए देखिए भाई क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है आपसे यहाँ पर महाड़ के सत्याग्रह के बारे में बातें की जा रही हैं। तो भाई यहाँ पर आपका जो पानी तालाब से जो है पीने का पानी समाज के सभी वर्गों को यहाँ पर अधिकार मिले, इसके लिए आपका महाड़ का ये सत्याग्रह किया जाता है, ठीक है, पानी के उपयोग के लिए। तो ये कई बार क्वेश्चन आता है एग्जाम में किससे संबंधित है, तो बी आर अंबेडकर जो रहे हैं आपके बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी जो रहे हैं, इनके नेतृत्व में ये जो है उन्नीस सौ सत्ताईस में महाड़ का सत्याग्रह होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है। इसी की हम बात करें यहाँ पर तो 20 मार्च को जो होता है, तो 20 मार्च को हम क्या मनाते हैं भारत में, तो एक दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा समाज सामाजिक अधिकारिता दिवस भी मनाया जाता है 20 मार्च को, ठीक है। कब मनाया जाता है? 20 मार्च को आपका ये दिवस मनाया जाता है, सामाजिक अधिकारिता दिवस। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ेंगे हम। देखिए ये क्वेश्चन भी आपका रेलवे की परीक्षा में पूछा गया कि स्वतंत्रता के बाद भारत में स्वतंत्र पार्टी की स्थापना किसने की, एनटीपीसी में आया हुआ है, तो बताएंगे आप लोग। स्वतंत्र पार्टी थी भाई आपकी यहाँ पर, इसकी स्थापना स्वतंत्रता के बाद की जाती है 1959 में, तो आप लोग बताएंगे यहाँ पर किसके द्वारा करी जाती है। अच्छा क्वेश्चन है, सभी आंसर दें। चलिए भाई क्या होगा right answer, question number four screen पर है आपके। फोर का उत्तर आप लोगों को देना है यहाँ पर, राइट आंसर क्या होगा सभी के कमेंट्स में देख रहा हूँ यहाँ पर, जल्दी से आंसर दें सभी, अच्छा क्वेश्चन है। देखिए भाई यहाँ पर आप लोगों का आंसर क्या आ रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर जो है इसका राइट आंसर हमारा होगा चक्रवर्ती जो आपके राजगोपालाचार्य रहे हैं, ठीक है, जो ऑप्शन हमारा सी पर दिया गया। 1959 में आपका स्थापना करते हैं स्वतंत्र पार्टी की। कब करते हैं? 1959 में आपका स्वतंत्र पार्टी की स्थापना करते हैं और बाद में जाकर ये पार्टी जो है होती है आपकी भारतीय लोक दल में इसका विलय हो जाता है, ठीक है, स्वतंत्र पार्टी का भारतीय लोक दल में विलय हो जाता है। तो ऑप्शन हमारे यहाँ पर सी करेक्ट हो जाता है भाई, ठीक है, बिल्कुल जैसा कि सी आ रहा है काफ़ी लोगों का। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। ये क्वेश्चन भी आपका रेलवे एनटीपीसी में पूछा जा चुका है कि भारत में जो राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस है ये मनाया जाता है और किसके जो है श्रद्धांजलि के रूप में ये मनाया जाता है वो भी हम डिस्कस करेंगे। अभी पहले इसका आंसर आप लोगों को करना है फटाफट से, राइट आंसर हमारा जो है क्या बनेगा। भारत में राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस की बातें कर रहा है क्वेश्चन, सभी आंसर करेंगे। कब मनाते हैं भाई?
चलिए सुधा, राउडी, गुलू एंड नीरज जितने भी लोग जुड़े हैं फटाफट से आंसर करेंगे। देखिए क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आया हुआ है और एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आपका जो है बनता है। तो भारत में हमारा जो हम मनाते हैं नेशनल पॉपुलेशन पॉल्यूशन जो है कंट्रोल डे मनाते हैं, सेकेंड दिसंबर को मनाया जाता है भैया आपका। ये कब मनाया जाता है? दो दिसंबर को मनाया जाता है, क्योंकि एक आपकी बहुत बड़ी घटना होती है दो दिसंबर की रात, तीन दिसंबर की सुबह को 1984 में, ठीक है। तो यहाँ पर कई सारे व्यक्ति मारे जाते हैं, उनकी पुण्यतिथि के जो है पुण्यतिथि के रूप में आपका यहाँ पर दो दिसंबर को मनाते हैं हम राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस, ठीक है। तो कौन सी घटना रहती है भाई आपकी? भोपाल गैस त्रासदी। भोपाल में आपका एक यूनियन कार्बाइड नामक आप कंपनी रही थी, उसमें क्या होता है आपका मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस जो है क्या होती है वहाँ से रिसाव होता है उसका काफ़ी ज़्यादा मात्रा में, ठीक है। चलिए ये माइक है, वो छोटा वाला माइक थोड़ा वर्क नहीं कर रहा है तो इससे काम चलाना पड़ रहा है जब तक नया नहीं आ जाता अपना। चलिए अब क्वेश्चन नंबर दिया आपका यहाँ पर सिक्स। मुझे उम्मीद है सभी लोग इसका आंसर दे पाएंगे क्योंकि हम कई बार पढ़ चुके हैं इस क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन थोड़ा सा अलग रहता है आपका, लेकिन यहाँ पर अलग तरीके से पूछा गया है। कालाहारी मरुस्थल किस महाद्वीप का हिस्सा है वो आपको बताना है। सो भाई जो कालाहारी डेजर्ट है इसकी बात कर रहा है क्वेश्चन आपसे सिक्स में कि कालाहारी डेजर्ट जो है आपका ये किस महाद्वीप का एक हिस्सा है, किस महाद्वीप का ये पार्ट है, यानी किस महाद्वीप में ये आता है। तो उम्मीद है सभी लोग आंसर बताएंगे। देखिए ज़्यादातर महाद्वीप इस प्रकार भी क्वेश्चन आता है, लेकिन क्वेश्चन ये पूछा जाता है भाई कौन सा देश में है मुख्य भाग। इसकी अगर हम बात करें, इसका ज़्यादातर भाग जो है जिस देश में आता है उसकी हम बात करेंगे तो वो रहेगा आपका कौन सा, बोत्सवाना। कौन सा देश रहेगा आपका? अफ्रीकन कंट्री है, बोत्सवाना में आता है आपका इसका मुख्य भाग कालाहारी मरुस्थल का। कुछ भाग आता है आपका नामीबिया देश में, ठीक है, नामीबिया देश में आता है, कुछ आता है साउथ अफ्रीका में भी। तो इसका राइट आंसर होगा हमारा option C Africa. Kalahari desert कहाँ पर है आपका? अफ्रीका में है। मुख्य ज़्यादातर इसका हिस्सा जो आता है बोत्सवाना कंट्री में आता है। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर हम सेवन की ओर बढ़ेंगे अब। भारत माता की जो पहली पेंटिंग किसके द्वारा बनाई गई थी, ये आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर सेवन के अंदर। सभी आंसर करेंगे, क्वेश्चन अच्छा है, एग्जाम में आता है ये वाला क्वेश्चन, पूछा भी जा चुका है। तो पूछा क्या गया आप लोगों से कि भारत माता की पहली पेंटिंग कुछ इस प्रकार की आपकी बनाई गई थी 1905 में आपकी बनाई जाती है। तो पूछा जा रहा है आप लोगों से यहाँ पर कि भाई किसके द्वारा बनाई गई थी। दीप गलत हो जाएगा, ऑप्शन ये हम पढ़ चुके हैं, आप लोग भूल रहे हैं इस क्वेश्चन को, कई बार पढ़ चुके हैं पहले भी, Unacademy पर भी इसको हम पढ़ चुके हैं। चलिए रविन्द्रनाथ जितने भी लोगों का आंसर है बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। देखिए यहाँ पर आपसे कहा गया भारत माता की पहली पेंटिंग जो आपकी बनाई गई थी वर्ष 1905 में, 1905 में, यानी कि 1905 में आपकी बनाई जाती है। और इसके आपके पेंटर की अगर हम बात करेंगे वो कौन रहते हैं, अवनींद्र नाथ टैगोर, ठीक है। पहले भी चर्चा कर चुके हैं इस क्वेश्चन के बारे में और एग्जाम में भी ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है, ठीक है। तो 1905 में आपकी पहली इस प्रकार की कोई पेंटिंग बनाई जाती है भारत माता के नाम, भारत माता की पेंटिंग अवनींद्र नाथ टैगोर के द्वारा, ठीक है। तो ऑप्शन बी जितने भी लोगों का आए करेक्ट हो जाएगा भाई यहाँ पे।
आगे बढ़ लेते हैं हम, क्वेश्चन नंबर आपका एट आपकी स्क्रीन पर है। डेड बर्न प्लास्टर का रासायनिक नेम पूछा गया आपसे, करिएगा भाई आंसर। चलिए सभी आंसर देंगे। अच्छा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर जो है, तो कहा जा रहा है आपसे डेड बर्न प्लास्टर का रासायनिक नेम क्या है। आता है एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन, तो सभी लोग फटाफट से इसका आंसर देंगे। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर एट जो है इसकी बातें हम यहाँ पर कर रहे हैं, तो राइट आंसर क्या होगा? डेड बर्न प्लास्टर आपका आखिर है क्या है? तो देखिए इसका राइट आंसर हमारा ए ऑप्शन बनेगा, जो ऑप्शन ए पर दिया है कैल, आ, कैल्शियम सल्फेट एंड्राइड, इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन ए पर आपका दिया गया है। तो काफ़ी गर्म करने के बाद आपका जो है डेड बर्न प्लास्टर आता है किससे? प्लास्टर ऑफ पेरिस से, ठीक है। जो प्लास्टर ऑफ पेरिस है आपका, इसको तीन सौ तिरानवे के के ऊपर जब गर्म किया जाता है तो उसके बाद क्रिस्टलीकरण के कारण ये पानी खो देता है और कैल्शियम सल्फेट छोड़ देता है, जिसे हम डेड बर्न प्लास्टर कहते हैं, ठीक है। इससे बनता है प्लास्टर ऑफ पेरिस से। अब नाइन का आंसर आप लोगों को देना है इजीली, सिंपल सा क्वेश्चन है। विडाल टेस्ट कहा जाता है भी किसके लिए किया जाता है, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं, तो फटाफट से इसका भी आंसर करेंगे आप लोग। राइट आंसर हमारा क्या बनेगा, ठीक है। चलिए अब देखिए क्वेश्चन कहता है आप लोगों से किसका पता लगाने के लिए हम जो विडाल टेस्ट करते हैं, तो क्या होगा भाई क्वेश्चन नंबर नाइन का हमारा आंसर। चलिए क्या आ रहा है आप लोगों का नाइन का आंसर यहाँ पर? देखिए टाइफाइड का जो टेस्ट होता है, टाइफाइड होता है बैक्टीरिया के द्वारा आपका होता है और काफ़ी परेशान करने वाला एक रोग है आपका। यहाँ पर ऑप्शन सी करेक्ट होगा हमारा, ठीक है। टाइफाइड में आपका विडाल टेस्ट किया जाता है आपका, इससे पता चलता है अभी कितना टाइफाइड क्या स्थिति है, ठीक है। तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा हमारा यहाँ पर। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन की ओर बढ़ेंगे, आगे आपको पीडीएफ मिल जाएगी और भी चीज़ें इंपॉर्टेंट जो है लिखी रहती हैं इस क्वेश्चन के बाद, वो सारी चीज़ें पीडीएफ में आपको मिल जाएंगी। अब क्वेश्चन नंबर टेन की ओर बढ़ेंगे हम। कौन सा देश है जो कि आपका एशिया का सबसे बड़ा लौह उत्पादक है? क्वेश्चन एक बार फिर से देखेंगे हम, क्या कहा जा रहा है, एशिया का, एशिया की बातें कर रहा है क्वेश्चन आप लोगों से यहाँ पर। दीजिए उत्तर, कौन सा देश है जो कि एशिया का सबसे बड़ा लौह उत्पादक है, यानी कि आयरन का जो है प्रोड्यूसिंग करता है, प्रोड्यूस करता है सबसे ज़्यादा एशिया में। क्या होगा आंसर हमारे क्वेश्चन नंबर टेन का? देखिए वर्ल्ड वाइड पूछा जाए तो ऑस्ट्रेलिया आपका सबसे आगे आएगा इसमें, उसके बाद आएगा ब्राज़ील। अकॉर्डिंग टू 2019 की जो रिपोर्ट रहती है उसके अनुसार हम बात करें ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद ब्राज़ील, और विश्व में तीसरा स्थान रखता है आपका यहाँ पर चाइना।
ठीक है, चाइना के बाद भारत का नंबर आता है यहाँ पर फोर्थ नंबर पर और एशिया में दूसरे स्थान पर। तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन जो ए पर दिया गया है भाई। ठीक है, ऑप्शन ए हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। एशिया का सबसे बड़ा लौह उत्पादक है चाइना। बिल्कुल, ये जितने भी लोगों का करेक्ट आंसर हो जाएगा आप लोगों का यहाँ पर। चलिए देखिए, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा चुका है आपका। वनस्पति घी, शराब, अमोनिया के निर्माण में किस गैस का उपयोग जो है आमतौर मुख्यतः जो है किया जाता है। देंगे सभी लोग क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर हमारा क्या बनने वाला है। चलिए देखिए इलेवन क्या कह रहा है आप लोगों से, बिल्कुल हिमांशु करेक्ट हो जाएगा आप लोगों का आंसर यहाँ पर, और बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा दीप। ठीक है, तो ऑप्शन आपका बी पर दिया गया हाइड्रोजन, इसका हमारा सी आंसर हो जाएगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन आपका रहेगा यहाँ पर, ये पूछा जाता है एग्जाम में। तो याद रखिएगा वनस्पति की शराब, अमोनिया, इन सारे के, इन सभी के निर्माण में आपका हाइड्रोजन का इस्तेमाल किया जाता है। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर कौन सा करेक्ट हो जाएगा भाई, तो ऑप्शन बी पर दिया गया है हाइड्रोजन। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बोरेक्स जो है आपका किस तत्व का एक अयस्क है। चलिए सभी आंसर करेंगे भाई। क्वेश्चन नंबर जो आपका ट्वेल्व दिया है इसका राइट आंसर हमारा क्या होगा। बोरेक्स की बातें कर रहा है क्वेश्चन आप लोगों से यहाँ पर कि जो बोरेक्स जो है आपका ये किस तत्व का अयस्क है। सभी लोग आंसर देंगे। क्वेश्चन नंबर दिया है आप लोगों की स्क्रीन पर ट्वेल्व, सही आंसर हमारा क्या होगा। सेशन को लाइक एंड शेयर करते हैं भाई सभी लोग जो भी लोग जुड़ते जा रहे हैं, और फटाफट आंसर देंगे आप लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और आपसे कहता है क्वेश्चन कि बोरेक्स जो है किस तत्व का एक अयस्क है। तो याद रखिएगा राइट आंसर आपका क्या बनेगा यहाँ पर। चलिए सी और डी की तरफ जा रहे हैं आप लोग, बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। यहाँ पर आप लोगों से पूछा गया बोरेक्स जो है किस तत्व का अयस्क है, तो याद रखिएगा सोडियम हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन हमारा बी पर दिया गया है। सोडियम का एटॉमिक नंबर बताएंगे एक बार आप लोग मुझे तो भाई इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है। राइट आंसर हो गया आपका यहाँ पर बी। एल्युमिनियम का वो बॉक्साइड है आपका, वो अलग चीज़ है। बोरेक्स की बात की गई है आपसे, बॉक्साइड की नहीं। इसको सोडियम बोरेट भी बोलते हैं, बोरेक्स को सोडियम बोरेट भी कहा जाता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। इसका एटॉमिक नंबर क्या होगा एक बार जल्दी से बताएं आप लोग कमेंट में कि सोडियम का एटॉमिक नंबर क्या होगा। बिल्कुल सौरभ कितना हो जाएगा, एन इसका सिंबल होता है, इलेवन इसका एटॉमिक नंबर होगा। चलिए भाई थर्टीन करेंगे आप लोग। अब पूछा गया आपसे चापचर कुट भारत के किस राज्य का एक प्रमुख त्यौहार है, बताएंगे सभी आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन करेंगे आप सभी अब फटाफट से।
बिल्कुल, अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कहता है आप लोगों से यहाँ पर कि जो आपका चापचर कुट त्यौहार है भारत के किस राज्य से संबंध रखता है? सभी लोग आंसर देंगे। देखिए झूम खेती के बारे में आपने सुना ही होगा भाई। झूम खेती के बाद मुख्यतः आपका मार्च में ये किया जाता है। कब किया जाता है? मार्च में किया जाता है मुख्यतः झूम खेती के बाद आपका ये मिजोरम में। तो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन जो बी पर दिया गया है, मिजोरम इस क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर होगा। जितने भी लोगों का मिजोरम आया बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। राजधानी क्या रहेगी भैया आपकी मिजोरम की? अगर हम बात करें मिजोरम की, आपसे कहा जाए कि कैपिटल क्या है तो बताएंगे आप लोग कमेंट में, ठीक है। चापसा जो कुट जो आपका त्यौहार है कहाँ का है? मिजोरम का है, याद रखिएगा, ये बनता है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, आंसर देंगे आप लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखिए मैलिक एसिड की बात कर रहा है आप लोगों से क्वेश्चन यहाँ पर कि कौन से फल में आपका मैलिक एसिड होता है, ठीक है। मैलिक एसिड आपका कौन से फ्रूट में हमें देखने को मिलेगा, यहाँ पर ऑप्शन के अनुसार आपको आंसर देना है। बिल्कुल आइज हो जाएगी मिजोरम की। अब क्वेश्चन नंबर देखिए फोर्टीन क्या कहता है आप लोगों से, मैलिक एसिड की बात कर रहा है, दीजिए आंसर। मैलिक एसिड की बात कर रहा है आपसे, C four H six O five जो हमारा मैलिक एसिड हुआ वही ये एप्पल में पाया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी वाले बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। इसके अलावा आपका केला में भी जो बनाना होता है आपका केले, उसमें भी आपका जो है देखने को मिलता है मैलिक एसिड। मुख्यतः बात की जाएगी आप लोगों से, मैलिक एसिड आपका सेब में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? सेब में पाया जाता है आपका मैलिक एसिड। कई बार क्वेश्चन आता है यहाँ से एग्जाम में। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर तो इस प्रकार याद रख सकते हैं भाई किस प्रकार का होता है सेब का कलर भी एकदम से हम कह सकते हैं भाई थोड़ा मैला सा हमें देखने को मिलता है, मैलिक एसिड इसमें पाया जाता है, तो याद रखिएगा आप लोग। ज़्यादातर यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपका एप्पल में कौन सा अम्ल होगा, इस प्रकार भी पूछ देखने को मिलता है हमें। और फिफ्टीन कहता है कि भाई राष्ट्रकूट राजा रहे हैं आपके, जो कि नौवीं शताब्दी में प्रसिद्ध कैलाशनाथ शिव मंदिर का निर्माण करवाते हैं। और कई बार डायरेक्टली पूछा जाता है कि आपका जो कैलाशनाथ मंदिर शिव मंदिर है ये कहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो दोनों ही क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट में देना है। चलिए फिफ्टीन का आंसर करेंगे आप सभी लोग, ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है आप लोगों के लिए, ईजिली आंसर दे पाएंगे आप। देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, इसका राइट आंसर हमारा जो है क्या बनने वाला है, जैसा कि सी आ रहा है कुछ लोगों का आंसर। कहाँ पर होगा भैया आपका ये कैलाशनाथ शिव मंदिर, जो कि आपका राष्ट्रकूट शासकों के द्वारा बनवाया गया, इसमें कृष्ण प्रथम के द्वारा ये बनवाया जाता है। हम कई बार डिस्कशन कर चुके हैं इस, इसके बारे में। तो कहाँ पर है आप लोग नहीं बता पा रहे, जल्दी से बताएं।
बिल्कुल, कहाँ पर होगा? महाराष्ट्र में। एलोरा के बारे में सुना होगा आपने, एलोरा कैप्स के बारे में सुना होगा। एलोरा में ही आपका ये कैलाश मंदिर है। कहाँ पर है? एलोरा में ही स्थित रहेगा ये कैलाश मंदिर, जो कि राष्ट्रकूट शासक रहे हैं कृष्ण प्रथम, उनके द्वारा ये बनवाया जाता है। एक रॉक कट टेम्पल है आपका। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन करेंगे अब आप लोग। यहाँ पर कहा जा रहा है महाराजा जो सवाई जयसिंह द्वितीय रहे हैं उनके द्वारा जयपुर में नाहरगढ़ का फोर्ट बनवाया जाता है। तो कहा जा रहा है अभी किस वर्ष बनवाया जाता है? चलिए दीजिए आंसर, किस वर्ष बनवाते हैं आपका ये ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है Railway Group-D के में। तो कहा जा रहा है आप लोगों से नाहरगढ़ का जो फोर्ट है, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कि नाहरगढ़ फोर्ट आपका किस भारतीय राज्य में है, तो याद रखिएगा राजस्थान में हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का आंसर हमारा होगा सत्रह सौ चौंतीस। बिल्कुल ऑप्शन बी आ रहा है आपका करेक्ट हो जाएगा। सत्रह सौ चौंतीस में आपका जो है ये बनवाया जाता है। तो राइट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन जो बी पर हमारा दिया गया है सत्रह सौ चौंतीस, इसका सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का। ठीक है, सब, अ, महाराजा सवाई जयसिंह द्वितीय जो है इनके द्वारा नाहरगढ़ का फोर्ट जो है सत्रह सौ चौंतीस में बनवाया जाता है। अगला क्वेश्चन हम बहुत ही अच्छे तरीके से याद कर चुके हैं, जो लोग रेगुलर जुड़ते हैं अच्छे से पता होगा, इस क्वेश्चन को देखते ही आंसर दे देंगे वो। तो भाई हाथी का जो दांत होता है तो कि, आ, कौन से दांत का एक प्रकार है? हमारे अंदर जो दांत होते हैं जैसे कि कैनाइन हुआ, प्रीमोलर, मोलर हुआ, इनमें से इंसाइजर हुआ, इनमें से कौन से दांत का ही जो रूप है जो हमें टस्क के रूप में हम जानते हैं हाथी का। और वही इसकी जो है आपका कालाबाजारी भी होती है, कई सारे हाथियों को जो है मार दिया जाता है। अभी हाल ही में भी आ, कुछ समय पहले कुछ हाथियों को मार दिया गया था। चलिए तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन करेंगे अब आप लोग। सेवनटीन का आंसर हमारा क्या होगा? कौन सा टीथ होता है भैया? बिल्कुल हम अच्छे से पढ़ चुके हैं भाई इनके बारे में, कौन से टीथ का एक, टीथ का जो एक प्रकार होते हैं तो इंसाइजर का होता है। ठीक है, कौन सा इंसाइजर याद रखिएगा आप लोग। देखिए इनका जो है अन्य दांतों से साइज भी बड़ा है, इस प्रकार भी याद रख सकते हैं। कहाँ से निकल रहे हैं? इनसे निकल रहे हैं बाहर को, तो इंसाइजर याद रखिएगा। इस प्रकार हमने याद किया था इनको इनसाइजर। ठीक है, कौन से टीथ हो जाएंगे आपके ये इंसाइजर, याद रखिएगा। ठीक है, ये इंसाइजर जो होते हैं आपके, जैसे कि हमारे दांतों की बात की जाएगी यहाँ पर, तो ये आगे होते हैं इंसाइजर, तो यही हाथी के जो है दांत कहलाते हैं, इनको टस्क भी बोलते हैं। चलिए अब क्वेश्चन नंबर दिया है आप लोगों का यहाँ पर एटीन। चलिए तांबे का अयस्क आप लोगों से पूछा जा रहा है, तांबे का अयस्क का जो है अयस्क पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर आपकी स्क्रीन पर दिया है एटीन। अब भाई एटीन करेंगे आप सभी लोग, अच्छा क्वेश्चन है। और क्वेश्चन कहता है कि निम्न में से कौन सा आपका तांबे का एक अयस्क है? हिमाराइट, एजुराइट, हेलाइट या बॉक्साइट।
चलिए एटीन का आंसर क्या होगा? देखिए हम इसको भी पढ़ चुके हैं, एक ट्रिक के थ्रू हमने याद किया था, आपको बताओ तांबे के जितने भी अयस्क हैं उनको। तो राइट आंसर क्या बनेगा आपका? बिल्कुल ऑप्शन बी जितने भी लोगों का आ रहा है करेक्ट हो जाएगा आप लोगों का यहाँ पर आंसर एजुराइट। ठीक है, मेलेकाइट भी है आपका, इसका तांबे का जो है इसका कॉपर का पूछा जाता है, क्यूप्राइट हो जाएगा आपका। ठीक है, ये सारे पूछे जाते हैं आपके। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ये भी परीक्षा में पूछा गया आपका एसएससी की परीक्षा में। फीफा विश्व कप मैच में सबसे तेज यानी कि ग्यारहवें सेकंड में गोल करने का रिकॉर्ड किसके पास है, वो आपसे पूछा जा रहा है। ठीक है, आप लोग आंसर करेंगे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का राइट आंसर हमारा जो है क्या बनने वाला है। तो भाई ये आपका रिकॉर्ड रहा है काफ़ी पुराना, ठीक है, इनके नाम पर है जो कि ग्यारहवें सेकंड में आपका क्या करते हैं, गोल कर देते हैं यहाँ पर। राइट आंसर होगा ऑप्शन जो बी पर आपका दिया है हस, हकन सुकुर। ठीक है, जो ऑप्शन बी पर आपका दिया गया है हकन सुकुर, इसका हमारा सही आंसर यहाँ पर बन जाएगा। ठीक है, इनके पास ये रिकॉर्ड अभी काफ़ी पुराना रहेगा और ये जो है गोल करते हैं ग्यारहवें सेकंड में, सबसे तेज़ गोल करने का इनके पास जो है रिकॉर्ड है। पिक्चर तो देख सकते हैं, ये है हकन सुकर, दो हज़ार दो में आपका ये करते हैं। ठीक है, ग्यारहवें सेकंड में गोल, तुर्की के प्लेयर रहेंगे आपके फुटबॉल के। चलिए भाई क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिंपल सा है, इजीली आंसर दे पाएंगे आप लोग। माउंट एटना दुनिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखियों में से एक है, तो बताना है आपको ये कौन से देश में रहेगा। ठीक है, माउंट एटना कहाँ पर है, जल्दी से बताएं आंसर। क्वेश्चन नंबर दिया है ट्वेंटी। तो भाई याद रखिएगा माउंट एटना कहाँ पर है, अच्छे से पता होना चाहिए, आपका इटली में रहेगा। कहाँ पर है माउंट एटना? आपका इटली में है। सो राइट आंसर क्या बनेगा आपका ऑप्शन जो बी पर दिया गया है। कहाँ पर है माउंट एटना? इटली में है। ठीक है, मनोज डी गलत हो जाएगा, याद रखिएगा दुनिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखियों में से एक रहेगा माउंट एटना, जो कि इटली में है। कई बार पूछा गया एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। सो भाई ट्वेंटी वन कहता है बौना ग्रह जिसको घोषित किया गया था वर्ष दो हज़ार छह में, कहा जा रहा है आपसे खोज किसके द्वारा करी गई थी। सो भाई अमेरिकी व्यक्ति रहता है, नाइनटीन थर्टी में इसकी खोज की जाती है प्लूटो की। चलिए ट्वेंटी वन का आपका आ रहा है यहाँ पर बी बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। पढ़ चुके हैं हम कई बार, सभी का आंसर आना चाहिए इसका। क्लाइड टोम्बा टोम्बो जो इसका सही आंसर हो जाएगा। नाइनटीन थर्टी में आपका जो है प्लूटो ग्रह की खोज की जाती है। कब की जाती है? उन्नीस सौ तीस में। माइकल ई ब्राउन का भी नाम सामने आता है भाई इसमें। चलिए, जो कि अब एक ग्रह नहीं है, बौना ग्रह कहलाता है। श्रीलंका की हाईएस्ट पीक पूछा जा रहा है, सभी को अच्छे से याद होना चाहिए, पढ़ चुके हैं इसको भी हम, कि श्रीलंका का हाईएस्ट पीक कौन सा है। Which of the following is the highest peak in Sri Lanka? Sri Lanka का उच्चतम बिंदु आप लोगों से पूछा गया है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में। तो भाई आंसर क्या बनेगा आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का?
बिल्कुल, क्या आ रहा आंसर आप, आप लोगों का यहाँ पर? तो इसकी ऊंचाई के बारे में बात कर लें हम यहाँ पर 2524 मीटर जो है लगभग इसकी ऊंचाई रहेगी माउंट पेड्रो, ठीक है, इसको माउंट पेड्रो भी कहते हैं। राइट आंसर हमारा ऑप्शन जो डी करेक्ट हो जाएगा, माउंट पेड्रो इसका सही आंसर हो जाएगा। भाई जितने भी लोगों का ऑप्शन डी आ रहा है तो आसपास के जो देश हैं उनकी चीज़ें हमें इंपॉर्टेंट याद रखनी रहती हैं क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन बनता है। वैसे इसका नाम पिदुर लागला है, ठीक है, इसको पेड्रो के नाम से भी जानते हैं। 2524 मीटर ऊंचाई के साथ श्रीलंका का हाईएस्ट पीक है ये। चलिए कोई बात नहीं मानसू, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की ओर। द बैटल ऑफ बिलोंगिंग की बात की जा रही है, वर्ष 2020 की ये पुस्तक रहेगी, तो बताना है इसके लेखक कौन है। द बैटल ऑफ बिलोंगिंग वर्ष 2020 में प्रकाशित की गई पुस्तक, आपको बताना है ये किसकी पुस्तक रहेगी। चलिए भाई आंसर करेंगे सभी। देखिए 23 है, इसको भी हम पढ़ चुके हैं, तो आंसर आप लोगों का आना चाहिए भी सभी का। बिल्कुल दीप, हिमांशु, सत्य, रंजन, अलीशा, मनोज, सभी का आंसर करेक्ट हो जाएगा। शशि थरूर के द्वारा लिखी गई है और इनसे पहले एक पुस्तक और आती है इनकी पूछी जाती why I am a Hindu, the paradoxical prime minister, ये सारी पुस्तकें इनकी पूछी जाती हैं। एसएससी बहुत पूछता भी शशि थरूर की पुस्तकें, एसएससी बहुत पूछता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 24, ये भी पूछा गया था आपका रेलवे के एग्जाम में। प्राचीन पुस्तक बाणभट्ट किसके द्वारा लिखी गई है? सभी को पता होना चाहिए, इसका आंसर सिंपल सा क्वेश्चन है। प्राचीन पुस्तक बाणभट्ट जो है किसके द्वारा लिखी गई है? अब देखिए क्वेश्चन नंबर 24 का कह रहा है आप लोगों से, सभी लोग आंसर करिएगा फटाफट से कमेंट में, क्या आ रहा है आप लोगों का आंसर। अब देखिए ये चारों ही जो पुस्तक आपकी यहाँ पर दी गई हैं, अगर इनकी हम बात करें इन चारों के बारे में तो यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है आपसे। बिल्कुल, सो 24 का आंसर आप लोगों का सी आ रहा होगा, इसमें कोई डाउट नहीं, बिल्कुल इसी आंसर हो जाएगा कादम्बरी। अब पूछा जाता है आपसे क्वेश्चन, मेघदूत किसकी है? कालिदास की हो जाएगी आपकी, गीत गोविंद जयदेव की हो जाएगी, मृच्छकटिका शूद्रक की हो जाएगी। तो इनकी पूरी लिस्ट इसका फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, पहले भी मैं आपसे बोल चुका हूँ ये वाला। तो इन ये सारी ये सारी जो पुस्तकें आपकी ये पूछी जाती हैं भैया, सभी ये सारी पुस्तकें जो है आपकी पूछी जाती हैं एग्जामों में। प्राचीन कुछ पुस्तकें बहुत इंपॉर्टेंट, कई बार पूछी गई ये वाली पुस्तकें, इनको थोड़ा सा एक बार ज़रूर देखें। चलिए क्वेश्चन नंबर 25, गांधी सागर डैम की बातें कर रहा है क्वेश्चन आपका, ये किस नदी पर है और कहाँ पर है, दोनों ही चीज़ें आप लोगों को बतानी है। अच्छे से हम पढ़ चुके हैं सारी चीज़ों को, तो फटाफट 25 करेंगे। पिक्चर आप देख सकते हैं गांधी सागर डैम की यहाँ पर, तो ये कहाँ पर है, कौन सी नदी पर है। चलिए सभी आंसर देंगे फटाफट से। 25 का आंसर क्या होगा भाई हमारा, क्वेश्चन नंबर 25।
बिल्कुल भाई, जो गांधी सागर बांध है मध्य प्रदेश में है। कहाँ पर है आपका ये बांध? मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश के एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, तो ये मंदसौर डिस्ट्रिक्ट में है। मध्य प्रदेश का जो मध्य मंदसौर डिस्ट्रिक्ट है उसके अंतर्गत आता है आपका गांधी सागर डैम। और याद रखिएगा भाई ये चंबल रिवर पर है। ये चंबल आपका मध्य प्रदेश के ही महू से निकलती है और महू का संबंध एक व्यक्ति से भी है, वो पूछा जाता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, वहाँ पर इनका जन्म होता है। तो वहीं की एक जानापाव पहाड़ियाँ हैं, वहाँ से निकलती है आपकी चंबल नदी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में आपका, और यमुना नदी में जाकर ये मिल जाती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर 26 की ओर। भारतीय हॉकी टीम जो है इसने आखिरी बार किस ओलंपिक में, किसकी बात की गई है? ओलंपिक की बात की गई है, किस ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता था वो आप लोगों से पूछा है। 1975, 82, 80 या 2016। सभी लोग आंसर देंगे। और जितने लोगों ने सेशन को लाइक नहीं किया एक बार लाइक का बटन जरूर दबाएं सभी, अगर क्लास आपको अच्छी लग रही है तो। और डेली सुबह होती है भाई 8 बजे। वेरी गुड मॉर्निंग अरविंद। चलिए क्वेश्चन नंबर दिया है आपका यहाँ पर 26। तो हमारी भारतीय हॉकी टीम है इसने आखिरी बार किस ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता है वो आपसे क्वेश्चन बातें कर रहा है। सही आंसर क्या बनेगा भाई? चलिए फटाफट आंसर देंगे सभी लोग, जितने भी लोग जुड़े हैं सभी आंसर देंगे। अच्छा क्वेश्चन है और एग्जाम में पूछा गया है आपका लास्ट ईयर है 2020 में। तो याद रखना है हम लोगों को यहाँ पर वर्ष 1980 वो आखिरी वर्ष था जब हमारी भारतीय हॉकी टीम जो है ओलंपिक में कोई गोल्ड मेडल जीतती है। 1980, वर्ष 1980, याद रखिएगा वर्ष 1980 इसका हमारा सही आंसर होगा। और ये एग्जाम में पूछा गया एज इट इज इसी प्रकार क्वेश्चन। सबसे पहले बात करेंगे तो 1928 में, फिर 32, 36, ठीक है। तो ये तो हो गई भी ब्रिटिश भारत की बात है, वैसे भारत में इनको काउंट किया जाएगा। ब्रिटिश भारत में पहला गोल्ड मेडल हॉकी हमारी जीतती है आज़ादी के बाद, अगर हम बात करें तो 1948 में, बावन, छप्पन, चौंसठ में, उसके बाद लास्ट बात करेंगे तो भाई हो जाएगा 1980। तो 80 ज़रूर याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। चलिए नेपाल का राष्ट्रीय पशु पूछा जा रहा है आप लोगों से। नेपाल जो आपकी कंट्री है, नेशनल गेम आप लोगों से पूछा जा रहा है, सही आंसर क्या होगा 27 का? देखिए भाई नेपाल की बात की जा रही है, नेपाल का नेशनल गेम क्या है एक बार आप लोग मुझे बताएंगे, क्योंकि मैं कई बार आप लोगों को बता चुका हूँ यहाँ का नेशनल गेम क्या होगा। के पी ओली वाले नेपाल का नेशनल गेम क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 27, इसका आंसर तो आप लोग दे देंगे फटाफट से कि नेपाल का राष्ट्रीय पशु क्या है। तो याद रखिए बिल्कुल ऑप्शन बी जितने भी लोगों का करेक्ट हो जाएगा। काऊ क्या है? काऊ यहाँ का जो है आपका नेशनल एनिमल हो जाएगा, यानी कि राष्ट्रीय पशु क्या है यहाँ का? गाय है, इसको घोषित किया गया। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगर नेशनल गेम की बात करेंगे तो भाई कितने लोग बता पाएंगे, जल्दी से कमेंट करें कि यहाँ का नेशनल गेम क्या है नेपाल का। पड़ोसी देश है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कई बार क्वेश्चन एग्जाम में, हम कई बार पढ़ चुके हैं। बिल्कुल मनोज, वेरी गुड। क्या हो जाएगा? वॉलीबॉल, ठीक है, क्या हो जाएगा? वॉलीबॉल हो जाएगा। साथ ही में श्रीलंका का भी यही रहेगा, ठीक है, श्रीलंका का भी वॉलीबॉल हो जाएगा, बिल्कुल। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो गया। ये टाकिन आपको जो दिया गया ऑप्शन ए पर, ये भूटान का है। कहाँ का है? ये भूटान का राष्ट्रीय पशु रहेगा। टाकिन जो है आपका किसका है? भूटान का राष्ट्रीय पशु होगा। यहाँ का तीरंदाजी नेशनल स्पोर्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम, 28। अब देखिए आप लोग जो रेगुलर जुड़ते हैं सभी को पता होगा, ये क्वेश्चन मैं आपको कई बार बता चुका हूँ इसके बारे में। हालांकि ये क्वेश्चन हम डिस्कस नहीं किया, लेकिन इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं कि सांची के स्तूप की खोज किस वर्ष में हुई थी, ठीक है। तो उम्मीद है सभी लोग इसका आंसर फटाफट से जो है देते जाएंगे, ठीक है। चलिए क्या बनेगा भाई आप लोगों का यहाँ पर आंसर? सांची से रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन बहुत आते हैं एग्जाम में, अभी उनकी एक बार फिर से बात कर लेंगे, सभी लोग आंसर देंगे पहले फटाफट से। देखिए सांची के स्तूप की हम बात करें, यहाँ पर सम्राट अशोक जो है निर्माण करवाते हैं, ये हमने पढ़ा है अच्छे से, सम्राट अशोक के द्वारा निर्माण करवाया जाता है। उसके बाद जो है पुष्यमित्र शुंग जो है शासन में आता है, इनको ध्वस्त करवाता है, ठीक है, सांची के स्तूपों को। फिर इनकी खोज की जाती है भाई पहली बार, आधुनिक काल में अगर हम बात करें तो पहली बार इनकी खोज की जाती है 1818 में। कब की जाती है? 1818 में। एक ब्रिटिश व्यक्ति रहता है भाई, उसका नाम भी हम डिस्कस कर चुके हैं, कौन रहता है? हेनरी टेलर। तो हेनरी टेलर के द्वारा खोज की जाती है इसकी 1818 में ब्रिटिश व्यक्ति के द्वारा। ये क्वेश्चन बनता है। अब इसके अलावा एक और क्वेश्चन आपके एग्जाम में हमें अक्सर देखने को मिलता है, तो भाई वो क्वेश्चन आपका कौन सा रहता है कि इसको यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल कब किया गया? यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल सांची के स्तूप को किस वर्ष किया गया? अब ये एक बार कमेंट में आप लोग बता देंगे। दो सौ रुपये के नोट पर हमको देखने को मिलता है भाई पीछे की साइड सांची का स्तूप, ठीक है, जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है आपका ये, ठीक है। तो 1818 में खोज करी जाती है भाई हेनरी टेलर के द्वारा, और यूनेस्को में कब शामिल किया जाता है ये आप लोगों को बताना है। देखिए अरविंद जी, एमपी पुलिस के एग्जाम की अगर हम बात करें तो लगभग कह सकते हैं हमारे पास अभी जो है 40 से 50 दिन तो है ही है, तैयारी करते रहिए, एग्जाम जरूर होगा, फॉर्म भरे हैं तो एग्जाम होना निश्चित है, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर हमारा 28 राइट आंसर हो गया ऑप्शन बी। याद रखिएगा 1989 में इसको यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया था। ये क्वेश्चन एग्जाम में आपके आया हुआ है, कब किया जाता है? उन्नीस सौ नवासी में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 29 सिंपल सा है, सभी लोग आंसर दे देंगे। रिमोट कंट्रोल में कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं?
क्वेश्चन नंबर करेंगे आप लोग यहाँ पर ट्वेंटी नाइन। टेलीविज़न का जो रिमोट होता है, रिमोट कंट्रोल, सो पूछा गया है कौन सी विद्युत चुंबकीय होती हैं जिसके द्वारा हम चैनलों को चेंज कर पाते हैं, सारा काम कर पाते हैं भी रिमोट के द्वारा। चलिए ट्वेंटी नाइन करेंगे आप सभी अब। देखिए भाई ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर हमारा क्या बनेगा यहाँ पर? चलिए गुल्लू कह रहे हैं यहाँ पर माइक्रोवेव। देखिए भाई ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर हमारा क्या होगा? अवरक्त, इंफ्रारेड, ऑप्शन डी करेक्ट होगा भाई इसका। कौन सी? इंफ्रारेड, बिल्कुल बिल्कुल दीप, कौन सा होगा? डी होगा आप लोग यहाँ पर आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। काले चावल के रूप में लोकप्रिय चक हाव की बात की जा रही है। सुगंधित चावल होते हैं काफ़ी, आए तो नहीं हालांकि मैंने कभी पढ़ा है, लेकिन तो जीआई पंजीकरण मिल चुका है अभी इसको। तो इसकी खेती सदियों से कहाँ होती आ रही है ये आपको बताना है क्वेश्चन नंबर थर्टी की ओर। देखिए रिवीजन से कई सारी चीज़ें फ़ायदा होती है, इसमें से ज़्यादातर क्वेश्चन अगर हम बात करें दस से पंद्रह क्वेश्चन आज के सेशन में पुरानी कक्षाओं से लिए गए हैं, यानी कि पहले हम पढ़ चुके हैं और काफ़ी लोगों के आंसर एकदम से आ जाते हैं, यानी कि भाई रिवीजन से फ़ायदा तो होता है कहीं ना कहीं। एक ही चीज़ को अगर हम काफ़ी बार पढ़ लें फिर वो अगर एग्जाम में आ गई तो गलती होने के चांसेस ना के बराबर होते हैं। चलिए थर्टी करेंगे आप लोग, बिल्कुल डी ऑप्शन जितने भी लोगों का आ रहा है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनमें से काफ़ी सारे लोग जो रेगुलर जुड़ते हैं तो उनको बिल्कुल ही पुराने जो क्वेश्चन देखते ही आप इजीली आंसर दे पाते हैं। बिल्कुल मणिपुर इसका हमारा आंसर हो जाएगा भाई, मणिपुर का रहेगा चकहाउ काला चावल है, इसको जीआई टैग मिल चुका है, याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल मिल सकता है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, बैरोमीटर का आविष्कार किसने किया भाई, फटाफट से बताएंगे सभी लोग आंसर। क्वेश्चन नंबर दिया है थर्टी वन, तो बैरोमीटर होता है उसकी बात की जा रही है, क्या करते हैं बैरोमीटर से हम, बताएं एक बार आप लोग, किसको मापा जाता है बैरोमीटर से। चलिए बिल्कुल थैंक यू, फटाफट आंसर देंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर दिया है थर्टी वन का राइट आंसर क्या होगा? तो भाई इटली के व्यक्ति रहे हैं आपके, बिल्कुल आंसर आ गया काफ़ी सारे लोगों का, टोरेसेली, ई टोरेसेली इसका सही आंसर हो जाएगा। इटली के व्यक्ति ने, इटली में जन्म होता है इनका, तो इनके द्वारा जो है बैरोमीटर का आविष्कार किया जाता है भाई। बिल्कुल वायुदाब मापा जाता है आपका बैरोमीटर के द्वारा। राइट आंसर हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा, काफ़ी लोगों का ऑप्शन आ गया बिल्कुल प्रेशर। चलिए रग्बी फुटबॉल की बात की जा रही है आप लोगों से, रग्बी फुटबॉल एक टीम में कितने प्लेयर होते हैं भाई, चलिए आप गिन सकते हैं फटाफट से। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, और ये भाई नेशनल गेम भी है कुछ कंट्रियों का, तो एक देश रहेगा आपका यहाँ पर न्यूजीलैंड, रग्बी यूनियन वहाँ का नेशनल स्पोर्ट है, ठीक है, न्यूजीलैंड का। अब थर्टी टू करेंगे भैया आप लोग।
देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की बात करें हम यहाँ पर रग्बी फुटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं, कई बार एग्जाम में आता है। वैसे फुटबॉल की बात की जाए कि भाई कितने होते हैं, फुटबॉल हुआ, हॉकी हुआ, क्रिकेट, सभी में ग्यारह, लेकिन यहाँ पर आपका फिफ्टीन होते हैं। कितने? पंद्रह होते हैं रग्बी में। और ऐसे क्वेश्चन कभी कभी एग्जाम में देखने को हमें मिलते रहते हैं, स्पोर्ट्स रिलेटेड ऐसे क्वेश्चन ज़रूर आते हैं एग्जाम में। कुछ क्वेश्चन ईजी भी डाले जाते हैं आपके एग्जाम में। चलिए, माई लाइफ एंड टाइम्स पुस्तक पूछी जा रही है, पूछा गया क्वेश्चन है आपका एग्जाम में, माई लाइफ एंड टाइम्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है। देखिए इसी नाम से एक पुस्तक इससे पहले भी आपकी आ चुकी है, जो कि आपका एक विदेशी व्यक्ति के द्वारा लिखी जाती है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन के अनुसार आपको आंसर देना है, ठीक है। जेरोम के करके व्यक्ति रहे हैं, उनके द्वारा इसी टाइटल से एक ऑलरेडी पुस्तक रहेगी आपकी माई लाइफ एंड टाइम्स, लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं ऑप्शन के अनुसार आपको उत्तर देना है, ठीक है। चलिए चलिए कोई बात नहीं, समझ नहीं आता, समझने का प्रयास करें खेल को। अब देखिए थर्टी थ्री आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर दिया गया है, माई लाइफ एंड टाइम्स की बातें कर रहा है क्वेश्चन, किसके द्वारा लिखित रहेगी ये आपको पूछा जा रहा है। तो हमारे प्रेसिडेंट रह चुके हैं भैया, ऑप्शन डी करेक्ट होगा, वी वी गिरी। 1976 की इनकी पुस्तक रहेगी माई लाइफ एंड टाइम्स, और ये हमारे प्रेसिडेंट रह चुके हैं कौन से क्रम के, फोर्थ, भारत के चौथे राष्ट्रपति रह चुके हैं और एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति कैंडिडेट रहे हैं जो कि स्वतंत्र रूप से, वी वी गिरी किसी की पार्टी के आगे नहीं गिरे भाई, वो स्वतंत्र रूप से बिना किसी पार्टी के समर्थन से यहाँ पर बनते हैं प्रेसिडेंट। एकमात्र ऐसे व्यक्ति स्वतंत्र रूप से आपके चुने गए प्रेसिडेंट रहते हैं अब तक की। अगर हम बात करें 1969 में आपका ये क्या बनते हैं भारत के चौथे राष्ट्रपति, इससे पहले उपराष्ट्रपति भी रह चुके हैं वी वी गिरी जी, ठीक है। तो पूछा जाता है आप लोगों से क्वेश्चन कि 1971 का जो वॉर होता है, बांग्लादेश को आज़ाद कराया जाता है भारत के द्वारा, उस समय भारत के प्रेसिडेंट कौन थे, ठीक है। क्वेश्चन ये पूछा जाता है 1971 के दौरान आपका भारत के प्रेसिडेंट कौन थे। चलिए क्वेश्चन नंबर 34 ये आया था भी अब आपके एग्जाम में, हम पहले भी पढ़ चुके हैं इस क्वेश्चन को, एग्जाम में पूछा गया पिएट्रा ड्यूरा करके एक तकनीक है भाई, तो ये किस स्मारक में इस्तेमाल की गई थी, ये आप लोगों से पूछा है। इनमें से कौन सा स्मारक है जिसमें इसका इस्तेमाल किया गया। इसके अलावा आपका रेड फोर्ट में भी देखने को मिलती है हमें इस तकनीक से कुछ चीज़ें। चलिए थर्टी फोर करेंगे आप लोग अब। थर्टी फोर का आंसर क्या होगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। पिएट्रा ड्यूरा ये तकनीक है आपकी काफ़ी पुरानी, और यहाँ से क्वेश्चन हमें एग्जाम में देखने को मिलता है। देखिए ये सभी इसका आंसर गलत हो जाएगा, यहाँ पर राइट आंसर होगा हमारे यहाँ पर ताजमहल, ठीक है। कुछ इस प्रकार की दिखती है आपकी, कुछ इस प्रकार के आपको पिएट्रा ड्यूरा की जो तकनीक है, प्रश्नकारी भी इसको कहा जाता है आपका, ठीक है। काफ़ी ऐतिहासिक रही है मुगल काल में आपके काफ़ी जो स्मारक बने हैं जिसमें देखने को हमें मिलती है, ठीक है। ताजमहल याद रखिएगा। इसके अलावा आपका रेड फोर्ट हो जाएगा दिल्ली का, और भी स्थान देखने को मिलते हैं। हमें थर्टी फाइव करेंगे आप सभी, अब इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी। बर्नट शुगर उपन्यास के लेखक पूछे जा रहे हैं, क्या होगा राइट आंसर। बर्नट शुगर उपन्यास जो है इसके लेखक पूछे जा रहे हैं, मैन बुकर पुरस्कार के लिए भी नॉमिनेट किया गया था भाई इनको। सो आंसर क्या बनेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का, आंसर दीजिएगा भाई थर्टी फाइव का राइट आंसर क्या होगा।
चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव करेंगे आप सभी। और डेली सभी लोगों को जुड़ना है, सुबह आठ पंद्रह पर चलता है ये सेशन, तो चैनल पर विजिट कर लिया करें आठ पंद्रह पर आप सभी लोग, इससे आप जो है क्लास डेली ज्वाइन कर पाएँ। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे आपके ये, जो कि आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे काफ़ी सारे क्वेश्चन एज इट इज. तो भाई थर्टी फाइव का राइट आंसर हमारा क्या बनने वाला है यहाँ पर, अवनी दोषी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जो ऑप्शन बी पर हमारा दिया गया है, अवनी दोषी इसका सही आंसर होगा। बर्नट शुगर दो हज़ार बीस का आपका ये नोवेल रहेगा और ये किसके द्वारा लिखित है, अवनी दोषी के द्वारा लिखित है। ठीक है, चलिए राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाते हैं हम, कब मनाते हैं? सभी लोग आंसर देंगे, देखते कितने लोग आंसर दे पाते हैं सिंपल से क्वेश्चन का आंसर। बिल्कुल अलीशा जी, क्लास की टाइमिंग बिल्कुल फिक्स है, सुबह आठ पंद्रह पर हम डेली जो है ये सेशन कर रहे हैं काफ़ी समय से, और इसके बाद दस बजे Unacademy पर जल्दी एक और सेशन मेरा रहेगा परमानेंट, इंटरनेट की उपलब्धता हमारे घर पर होने वाली है, उसके बाद एक और सेशन बढ़ाया जाएगा। Very good morning Shifa ji. Question number आप करेंगे यहाँ पर थर्टी सिक्स, तो देखिए भाई थर्टी सिक्स का राइट आंसर ग्यारह नवंबर हो जाएगा। ठीक है, जितने भी लोगों को ऑप्शन सी आया है बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। डी वाले थोड़े सा क्वेश्चन को ठीक से नहीं देखे हैं, देखिए एग्जाम में अगर इस पर क्वेश्चन आएगा जल्दी से हम पाँच सितंबर लगा देंगे और थोड़ी सी दिक्कत आ जाएगी। चलिए बिल्कुल, तो भाई यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हमारा ग्यारह नवंबर। नेशनल एजुकेशन डे की बात की गई, नेशनल टीचर डे की बात नहीं की गई भी हमसे यहाँ पर। नेशनल टीचर डे की बात करते हैं तो आंसर हमारा होता है पाँच सितंबर, ठीक है। लेकिन यहाँ पर बात की गई है आप लोगों से नेशनल एजुकेशन डे की, तो वो होता है हमारा ग्यारह नवंबर को। अब किसकी जयंती के उपलक्ष्य में आपका मनाया जाता है, तो भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? पहले शिक्षा मंत्री के रूप में जो कार्य करते हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी, तो भाई उनके जन्मदिवस के उपलक्ष्य में आपका इसको मनाया जाता है। ठीक है, दो हज़ार आठ से आपका ये हर वर्ष मनाने मनाया जा रहा है, दो हज़ार आठ में घोषणा की गई थी इसकी। Neha ji very good morning. Question number thirty seven करेंगे आप लोग, यूडियोमीटर की बातें कर रहे हैं, क्वेश्चन किसका मापन करता है? यूडियोमीटर जो है आपका किसका मापन करता है? क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन आपकी स्क्रीन पर है भाई। और आज का क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसकी वीडियो आप सभी लोग डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा, इससे रिवीजन हो सके आप लोगों का। कोई दिक्कत नहीं, माइक काफ़ी पुराना माइक है, काफ़ी ज़्यादा इसकी जो है हैबिट है मुझे। बाकी कॉलर माइक थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहा है, न्यू आने वाला है कुछ दिनों में। चलिए तो थर्टी सेवन की बातें कर लेते हैं। थर्टी सेवन का राइट आंसर हमारा क्या होगा? गैस का आयतन, वॉल्यूम ऑफ गैसेस, यानी गैसों का जो आयतन होता है इसको मापने के लिए हम यूडियोमीटर का इस्तेमाल करते हैं भाई। किसका? यूडियोमीटर का। बिल्कुल ऑप्शन सी आया काफ़ी लोग यहाँ पर, दीप, मनोज, अलीशा, शिफा एंड नेहा, सभी का आंसर यहाँ पर सी आंसर हो जाएगा आपका। यूडियोमीटर के द्वारा हम क्या करते हैं, गैसों का आयतन जो है मापने का काम करते हैं। ठीक है।
चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। अब देखिए ये क्वेश्चन भी हम पहले पढ़ चुके हैं, जो लोग रेगुलर जुड़ते हैं देखते ही आंसर दे पाएंगे आप लोग क्वेश्चन का। एलोसोम क्या होते हैं? कोशिका ऑर्गन होते हैं आपके, एंड प्लांट्स हार्मोन होते हैं, एलील होते हैं, सेक्स क्रोमोसोम होते हैं। क्या होते हैं एलोसोम, वो पूछा जा रहा है आप लोगों से। चलिए सभी आंसर करेंगे भाई, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। देखिए एलोसोम की आप लोगों से बातें की जा रही हैं, तो भाई ये क्या होता है आपका एक लिंग गुणसूत्र होते हैं, तो ऑप्शन हमारा डी करेक्ट होगा। क्या है आपका एलोसोम यहाँ पर? देखिए बाईस बाईस हम बात करें मैन वुमेन दोनों में ही आपके जो आ, क्या होते हैं, आ, इसकी गुणसूत्र की बात करेंगे, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें एक हमारा जो गुणसूत्र रहेगा कौन सा आपका मैन में रहेगा एक्स वाई एक्स एक्स। अब इन्हीं को हम एलोसोम कहते हैं, ठीक है, इन्हीं को हम क्या कहते हैं, एलोसोम कहा जाता है आपका। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलता है। तेईसवीं जो जोड़ी होती है, तेईसवीं जोड़ी जो होती है गुणसूत्रों की, उनको लिंग गुणसूत्र कहते हैं और उनको हम क्या कहते हैं, एलोसोम, ठीक है। चलिए इंग्लिश में ऑप्शन अब मिल जाएंगे आपको सारे, कुछ कुछ एक आध दो क्वेश्चन के रहते हैं, बाकी सभी के हिंदी इंग्लिश दोनों मिलेंगे। अब अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन कहता है गैस जो चूने के पानियों को, पानी को जो दूधिया बनाती है वह कौन सी होगी इनमें से? नाइट्रोजन ऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर आपका कार्बन मोनोऑक्साइड, ऑक्सीजन। कौन सी गैस होगी जो कि आपका चूने का जो पानी होता है इसको जो है दूधिया बना देती है, यानी मिल्की बना देती है भाई, तो कौन सी गैस होगी वो? चलिए थर्टी नाइन का आंसर आपका ऑप्शन सी आ रहा है यहाँ पर, तो बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई, जितने भी लोगों का ऑप्शन आप, आपका यहाँ आ रहा है। तो भाई चूने का जो पानी होता है सी ओ टू क्या करेगी, उसको इस प्रकार का बना देती है, यहाँ पर मिल्की बना देती है, तो राइट आंसर हमारा होगा कार्बन डाइऑक्साइड। जैसे कि काफ़ी लोगों का ऑप्शन सी आ रहा है, कुछ लोगों का डी आ रहा है, गलत हो जाएगा, सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या करती है, आपकी चूने के पानी को आपका मिल्की बना देती है भाई। चलिए भाई लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन का, तो सभी लोग इसका आंसर देंगे, उसके बाद हम जो है आगे बढ़ेंगे। डेली सुबह आठ पंद्रह पर आप लोग जुड़ जाया करें, ये सेशन आपको मिल जाएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट सभी एग्जाम की दृष्टि से। दीजिए आंसर। बिल्कुल क्या आ रहा है आप लोगों का आंसर यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर्टी का?
देखिए काफ़ी लोगों का आंसर यहाँ पर आ चुका है। इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी आपके सामने है कि कौन सा देश है जो कपास का सबसे ज़्यादा उत्पादन जो है कर रहा है। चलिए ऑप्शन बी की तरफ जा रहे हैं कुछ लोग, कुछ लोग ऑप्शन ए की तरफ जा रहे हैं। क्या होना चाहिए आंसर? देखिए छः हज़ार चार सौ तेईस मीट्रिक टन के साथ 2019-20 में अगर हम बात करें रिपोर्ट के अनुसार भारत जो है दुनिया में सबसे ज़्यादा जो है कपास का उत्पादन कर रहा है। यहाँ पर बात की जा रही है किसकी? प्रोड्यूसर की बात की जा रही है, यानी प्रोड्यूसिंग कंट्री की बात की जा रही है, उत्पादक की बात की जा रही है। अगर आपसे एक्सपोर्टिंग की बात की जाएगी तो वो हो जाएगा चाइना प्रथम पे, ठीक है। तो भारत प्रथम पे है इसमें और चाइना आपका दूसरे स्थान पर रहेगा कपास उत्पादन में। इसके अलावा एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि रेशम के उत्पादन में, ठीक है, ये क्वेश्चन भी आया एग्जाम में कि रेशम के उत्पादन में कौन सी कंट्री प्रथम है, तो वहां पर चाइना प्रथम होगा, भारत दूसरे स्थान पर होगा, ठीक है। रेशम और कॉटन दोनों में आप लोग यहाँ पर कंफ्यूज मत हो जाइए, क्वेश्चन दोनों ही एग्जाम में देखने को मिलते हैं हमें कि भाई रेशम उत्पादन में कौन सी कंट्री आगे है और कपास में कौन सी आगे, ठीक है। सो राइट आंसर इसका होगा हमारा यहाँ पर भारत। कपास उत्पादन में सबसे बड़ा देश रहेगा आपका, वो रहेगा भारत। साथ ही आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि हमारी कौन सी स्टेट है ऐसी जो सबसे ज़्यादा कपास का उत्पादन करती है, ये आप लोगों को कमेंट में बताना है, जल्दी से बताएं सभी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी का आंसर हो जाएगा इंडिया, भारत इसका सही आंसर हो जाएगा। एक बार सेशन को लाइक जरूर करना सभी लोग, और डेली सुबह जुड़ना है आप लोगों को कितने बजे, आठ पंद्रह पर। इसके बाद Unacademy पर आप लोगों से मुलाकात होगी, जहां पर हम मुख्यतः करंट अफेयर ज़्यादातर पढ़ रहे हैं, तो वो दस बजे होगी, तो उसको भी आप फॉलो कर लें Unacademy पर, ठीक है। सो भाई यहाँ पर राइट आंसर हो गया हमारा भारत। गुजरात सबसे ज़्यादा जो है आपका कपास का उत्पादन कर रहा है, पहले महाराष्ट्र हुआ करता था इस लिस्ट में, गुजरात जो है टॉप स्टेट रहेगा भारत का जो कि कपास का उत्पादन कर रहा है। सेशन होता है भाई हमारा यहाँ पर आज का कंप्लीट, ठीक है। और जिन लोगों को प्लस सब्सक्रिप्शन लेना है Unacademy पर, अगर आप सोच रहे हैं लेने के ज़रूर ले लीजिएगा अभी, क्योंकि प्राइस थोड़े से बढ़ने वाले हैं फिर से इसके। एस पी स्टडी कोड का इस्तेमाल करें मैक्सिमम टेन परसेंट ऑफ के लिए, ठीक है। चलिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जितने भी लोग आज सेशन में जुड़े, तो इस कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं आप लोग दस परसेंट ऑफ के लिए। फॉलो कर लें मुझे Unacademy पर जाकर, जिससे आपको डेली नोटिफिकेशन मिलता रहे वहाँ के भी सेशन का। अभी मुलाकात होगी आपसे दस बजे, ठीक है, लगभग पचास मिनट के बाद आप लोगों से वहाँ पर मुलाकात होने वाली है सभी से। सभी लोग जो है Unacademy पर जुड़ जाइएगा, प्रोफाइल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, लाइक एंड शेयर ज़रूर करें सेशन को, और सुबह मुलाकात होगी आप लोगों से यूट्यूब पर कल आठ पंद्रह पर एक और बेहतरीन सेशन के साथ, ठीक है। कल सुबह आप चैनल पर विजिट कर लें, आ, कर लेना, क्योंकि नोटिफिकेशन जो है ज़्यादा सेशन होते हैं एक ही चैनल पर तो नहीं जा पाता, तो आप लोग क्या करें चैनल पर विजिट कर लिया करें। Thank you all जितने भी लोग जुड़े आज, गुलू, अलीशा, दीप, नेहा, शिफा, जितने भी लोग जुड़े, मनोज, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मुलाकात होगी आपसे अब दस बजे, ठीक है। चलिए फिर दस बजे मिलते हैं Unacademy पर सभी लोग, और कल सुबह आठ पंद्रह पर यहीं यूट्यूब पर मुलाकात होगी आप लोगों।